की शुरुआत सबसे पहले मुख्यमंत्री की बात के साथ। झालावाड़ दौरे पर मुख्यमंत्री हैं तो सीएम राजे ने अपने गृह क्षेत्र में आमजन से लेकर कार्यकर्ताओं से मुखातिब होकर जमीनी फीडबैक लिया और सीएम सबसे पहले कोलाना हवाई पट्टी जब पहुँची तो वहाँ पर बीजेपी नेताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया। इसके बाद राजे सड़क मार्ग से रायपुर पहुँची, जहाँ उन्होंने चौथ माता के मंदिर में पूजा अर्चना की और आमजन से मुलाकात की। इसके बाद राजे ने सरकारी योजनाओं के लाभार्थी परिवारों से मुलाकात की और साथ ही चाय की चुस्कियों के साथ गृहिणियों से चर्चा भी की। इस दौरान राजे के साथ सेल्फी लेने का क्रेज भी देखने को मिला। वहीं राजे ने महिलाओं को सरकारी योजनाओं की जानकारी देते हुए उनका लाभ उठाने का आह्वान किया। इसके बाद राजे ने बाजार में भी व्यापारियों से मुलाकात कर योजनाओं का फीडबैक लिया। तो ये तस्वीरें देखिए किस तरह से सीएम का जनसंपर्क देखने को मिला। बच्चों को दुलारा भी, दुलराया भी, पुचकारा भी और वहाँ पर जो दावेदार पहुँचे थे वो भी बहुत उम्मीद के साथ पहुँचे थे। सीएम को अपना अपना बायोडेटा उन्होंने सौंपा। मंदिर में धोख लगाने के लिए जब सीएम पहुँची तो उनके साथ उनके सांसद बेटे भी थे और साथ ही साथ एक लाभार्थी उज्ज्वला योजना की उनके घर गई सीएम, उनसे बात की और चाय भी पी। और सेल्फी का क्रेज भी देखिए, जब सीएम घर आई तो लाजमी है कि सेल्फी तो बनती है। तीन दिन का ये दौरा है, पहले दिन की हर एक तस्वीर।
को मेधावी छात्र के रूप में स्कूटी मिली है, इसको जियो मोबाइल मिला है, इसको गैस मिला है। मैं समझती हूँ कि आजकल के ज़माने के अंदर हम तो यहाँ तीस साल हो गए और मैं ये देख रही हूँ कि अब इज्जत और सम्मान के साथ आदमी को किसी को ये फीलिंग नहीं होनी चाहिए कि गिड़गिड़ाने के हमको कुछ दो। आज तो उनका हक है और उस हक के मुताबिक उनको मिलता है।
तो जनसंपर्क करने के बाद राजे रायपुर और पिड़ावा में नवशक्ति बूथ सम्मेलन में शिरकत करने पहुँची। यहाँ पर राजे रायपुर मंडल के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं से रूबरू हुई। राजे ने कार्यकर्ताओं को चुनाव के लिए एकजुट होने का आह्वान किया और जीत का मंत्र दिया। राजे ने कार्यकर्ताओं से सरकारी योजनाओं के बारे में फीडबैक भी लिया और हर व्यक्ति तक ये जानकारी पहुँचाने का आह्वान किया। सम्मेलन को संबोधित करते हुए राजे ने कहा कि राजस्थान में इस बार रिकॉर्ड बनना है और पिछली बार से भी ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करना है। और राजे ने कहा कि घर घर मेहनत करके बीजेपी का परचम फहराएँगे। राजे ने कार्यकर्ताओं से आह्वान किया कि वे लाभार्थियों से लगातार संपर्क करें और चाय पर लोगों से चर्चा करें। राजे ने कांग्रेस पर निशाना भी साधा और ये कहा कि ये लोग मालाएँ मंगवाकर खुद पहनते हैं, जबकि जनता के लिए कुछ नहीं किया। राजे ने भैरव सिंह शेखावत का भी जिक्र करते हुए कहा कि उनके बताए क्षेत्र से रिश्ता 30 साल से लगातार चल रहा है और इसी दौरान कार्यकर्ताओं ने भी नारे लगाए कि अगर खुद राहुल गांधी भी यहाँ से खड़े हों तो भी सीएम राजे का रिकॉर्ड नहीं तोड़ सकते। सीएम राजे रिकॉर्ड मतों से जीतेंगी, राहुल गांधी की जमानत जब्त हो जाएगी।
ये महासंपर्क अभियान पूरे प्रदेश के अंदर हम लोगों ने आज चालू किया है। ये दो, तीन एंड चार, तीन दिन चलेगा और इसके अंदर ये तय हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता सब अपने अपने बूथों पे जाने की कोशिश करेंगे, एक एक बूथ राजस्थान में कहीं भी, और उस बूथ के अंदर उन लोगों से मिलेंगे, बूथ के लोगों से मिलेंगे, बूथ के परिवार से मिलेंगे और लाभार्थी परिवार अगर उस बूथ में है तो उस परिवार से भी मिलेंगे। अपना एक स्टिकर और उनसे बातचीत करने का काम हम लोग करेंगे। तो आज हमने दो तीन स्टिकर्स भी लगाए हैं, लोगों से बातचीत भी की है और सब खुश हैं और धन्यवाद देते हैं मोदी जी को और राजस्थान की सरकार को।
तो ये तस्वीरें भी देखिए कि किस तरह से सीएम का स्वागत इस कार्यक्रम में भी हुआ। बूथ सम्मेलन को सीएम ने संबोधित किया और ये कहा कि हमने पिछली बार रिकॉर्ड कायम किया था, तीन दशक से जो कोई नहीं कर पाया था वो हमने किया था। पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई थी और 160 का आंकड़ा क्रॉस किया था और इस बार हमें अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ना है और उसके लिए कार्यकर्ता ही हमारी शक्ति हैं। तो वो तस्वीरें भी आपने देखी और यहाँ पर कार्यकर्ताओं ने भी जमकर नारे लगाए। उत्साह इतना था कि ये कहा कि अगर राहुल गांधी भी आ जाए ना और चुनाव लड़ने तो उनकी जमानत जब्त हो जाएगी और जो पिछला रिकॉर्ड है ना सीएम राजे का जीतने का वो भी टूट जाएगा। और ये बात कहां से आई ये भी आपको बताते हैं, क्योंकि कुछ वक्त पहले झालावाड़ में ही राहुल गांधी की एक बड़ी सभा करवाई गई थी और हाड़ौती पर हाथ जमाने के लिए, हथियाने के लिए झालावाड़ को सबसे पहला केंद्र बनाया गया। उसके बाद रोड शो कोटा तक ले जाया गया था और उसके बाद जब सीएम ये खास कार्यक्रम के लिए पहुंची, तीन दिवसीय अपने इस यात्रा पर पहुंची, दौरे पर पहुंची, तो देखिए क्या क्या तस्वीरें थी। एक बार फिर से वो पूरे दिन की तस्वीरें समेट कर हम आपके सामने लाए हैं कि किस तरह से सीएम ने जनसंपर्क किया। व्यापारियों की बात करें, महिलाओं की बात करें या फिर युवाओं की बात करें, हर एक तबके से यहाँ पर सीएम ने बात की, उनसे फीडबैक लिया। और बच्चों के साथ दुलार देखिए, छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर किस तरह से सीएम को पटका उड़ा रहे हैं, पहना रहे हैं। और सीएम भी देखिए बदले में किस तरह से ये टोपी ठीक करती हैं, कभी किसी को प्यार भरी थपकी देती हैं, किसी को दुलराती हैं और अभिवादन स्वीकार करती हैं बहुत ही प्यार के साथ। लेकिन इन सब के बीच में फिर वही सियासत, टिकट की दावेदारी। और जब मुख्यमंत्री यहाँ पर पहुंची तो लोग अपना बायोडेटा लेकर भी पहुंचे, मंदिर में धोख भी लगाई, चौथ माता की तस्वीर भी आप देखिए, चाय की चुस्की हो, सेल्फी का क्रेज हो या फिर कार्यकर्ताओं को संबोधित करना हो, हर एक तस्वीर। तो बीजेपी ने आज से बूथ महासंपर्क अभियान का आगाज किया है, जिसके तहत बीजेपी के नेता घर घर जाकर लोगों से संपर्क कर रहे हैं। और इसी कड़ी में बीजेपी के चुनाव प्रभारी प्रकाश जावड़ेकर ने आज जयपुर के गोविंद देव जी मंदिर में पूजा अर्चना की और साथ ही लोगों से मुलाकात की। इस दौरान विधायक सुरेंद्र पारिक, बीजेपी के शहर अध्यक्ष संजय जैन, मेयर अशोक लाहोटी समेत बीजेपी के पदाधिकारी और कार्यकर्ता मौजूद रहे।
जावड़ेकर ने यहाँ पर दुकानदारों और लोगों से संवाद किया। तो ये जयपुर की तस्वीरें, आज एक बड़ा अभियान बीजेपी का शुरू किया गया है, बूथ लेवल पर जाकर के, घर घर जाकर के, डोर टू डोर लोगों से बात करने का, जिसमें करीब एक करोड़ लोगों को कवर करने की बात कही जा रही है। इसकी शुरुआत गोविंद देव जी में धोख लगाकर की गई। उस मंदिर की तस्वीर आप देखिए। नुक्कड़ पर नाश्ता भी किया गया, लोगों से संवाद करने के लिए, दुकानदारों से बात करने के लिए चाय की चुस्की भी ली गई, तो वहां पर चाट पकौड़े भी खाए गए और खातिरदारी भी जमकर की गई। लोगों के बीच जब प्रकाश जावड़ेकर पहुंचे, सेल्फी का क्रेज यहां पर भी देखने को मिला।